कैसे हो आप सब दोस्तों? यहाँ पे मैं आपको ये अपडेट दे देता हूँ। अपडेट नहीं, ये क्योंकि बहुत से लोगों को ये चीज़ें पता नहीं चलती है। If you are critic, if you are reviewer, ये आप बहुत इजीली ये लेफ़्ट गैंग बोलो या फिर जो ये हेटर्स बोलो, इनका जो एक माइंडसेट है ना, वो आपको एक ऑटोमेटिकली अब पता चलेगा। आपने देखा होगा SINGHAM AGAIN, SINGHAM AGAIN, जी हाँ, उसका जब ये आया था ट्रेलर, तो सबसे ज़्यादा अगर इन लोगों ने किसी को रोस्ट किया था तो वो टाइगर अर्जुन नहीं थे, वो थे DEEPIKA, वो थी DEEPIKA. ध्यान से देखो आप, याद कर लो DEEPIKA को। कुछ लोगों ने बोला वो 2013 की चेन्नई एक्सप्रेस वाला ही उसने रोल किया, वो किया। देखो उसने जो डायलॉग्स दिए वो जो नहीं दिए, वो कैरेक्टर उसका जो भी है वो फनी दिखाया है, वो डायरेक्टर प्रोड्यूसर की डिमांड थी और उसने वही किया है जो उसको बोला है। अगर आप ये बोलोगे DEEPIKA ओवर एक्टिंग करती है, बिल्कुल नहीं करती है, कोई भी FILM हो, जब आप, अगर आपको बोला ही गया है कि आपको ऐसी एक्टिंग करनी है तो वो करेगी। तो इसका ये नहीं था कि इन लोगों ने इतना ओवर रिएक्ट करना चाहिए था। आपको ये नहीं पता कि इनकी जो गैंग है ना ये, अभी मैं आपको एक बात बता देता हूँ, स्पाई यूनिवर्स मैंने सुना है कि DEEPIKA ने छोड़ा है, वो जो ऐसा यूनिवर्स है ना इनका YRF का। अब मैं आपको बोलता हूँ रियल एंगल क्या है। देखो DEEPIKA is a lucky charm. अगर एक टाइम पे कैटरीना हुआ करती थी, अगर आप अभी देखोगे तो DEEPIKA एक लकी चार्म है। कल्कि ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर गई, जवान में कैमियो था वो भी अच्छी गई, पठान भी अच्छी गई। DEEPIKA is like, भले उसका कितना भी रोल हो क्या हो, बट समहाउ वो सक्सेस दिलाई देती है एक्टर को। अब यहाँ पे अगर वो गलती से कॉप यूनिवर्स में सेट हो गई और उसको LADY SINGHAM मिल गई, अब देखो इनकी लेफ्ट इकोसिस्टम का क्या एंगल है, इसको पहले ही इतना बदनाम करो कि LADY SINGHAM टाइप की कोई FILM आए ही नहीं। अगर इसको रोस्ट मारेंगे तो रोहित शेट्टी हिम्मत ही नहीं करेगा ले, LADY SINGHAM लाने की। ये इनका पहला क्राइटेरिया। अब आप बोलोगे फिर ये ऐसा करेंगे कि उसके पीछे सिंपल सा लॉजिक ये है कि ये लोग नहीं चाहते कि ये कॉप यूनिवर्स में आगे चल के कनेक्ट रहे, क्योंकि वो एक लकी फैक्टर है। और अगर वो, जो कि मैंने सुना है कि पठान 2 में वो नहीं है एट प्रेजेंट, तो यही अपडेट आई है मेरे पास, अब होगी नहीं होगी वो बाद में बात कर लेंगे, अभी तो नहीं है सुना है। तो भा-, भाई अगर वो उसने सच में स्पाई आईएसआई जो यूनिवर्स इनका अगर छोड़ दिया होगा तो यहाँ पे सेट हो जाएगी ना कॉप यूनिवर्स में। ये एंगल है कि ये नहीं चाहते कि ये कॉप यूनिवर्स में आए, क्योंकि देखो एक लकी चार्म लकी फैक्टर तो ये लोग भी मानते हैं उसको, और अब कॉप यूनिवर्स वाले भी मानेंगे।
कहने का मतलब पॉइंट ऑफ व्यू यही है कि वो अगर आती है फिल्मों में, वो कैसा भी रोल करे, कुछ भी करे, बट उसके जो एक साइलेंट फैंस हैं, जैसे श्रद्धा कपूर के फैंस है, कि वो बराबर उसको करते ही है सपोर्ट। वो सोशल मीडिया पे नहीं दिखाएंगे इतना। इवन DEEPIKA का भी वैसा ही है, सोशल मीडिया पे नहीं दिखाते उसके फ़ैन फॉलोइंग, लेकिन जब फिल्में आती है उसको कर लेते हैं सपोर्ट। अपने दम पे भी उसने पीकू जैसी film हिट करवाई यार। आप वो देखो, वो बहुत रेयरली फ्लॉप film देती है, मतलब देती है, ऐसा नहीं कि भाई अब देखो हर एक सब कुछ लाइफ टाइम हिट ही नहीं होता है, बट बहुत रेयरली आप देखो वो बहुत कम फ्लॉप film देती है। तो सबसे उल्टा स्ट्रॉन्ग पॉइंट कौन है? DEEPIKA है। और जब इमोशनल सीन करना था तब उसने किया नहीं था। जब AJAY DEVGN के वो पैर पड़ती है, वो दिखाया, वो एक सीन दिखाया, नहीं I think AJAY DEVGN उसको आशीर्वाद देता है या कुछ, कुछ तो उसका हुआ होगा, कोई तो उसका मरा होगा, मे बी कोई तो ऐसा सीन है, तो वहाँ पे उसने सैड एक्टिंग करी नहीं है क्या? ट्रेलर ध्यान से देखते तो वो देखते ना, उनको रोस्ट मारना था उसकी एक्टिंग को। अब देखो मैं खुद बोलता हूँ कि वो एक ऐसा कैरेक्टर है जो जानबूझ के ऐसा दिया है उसको कि जो ओवर एक्टिंग करने को ही बोला है। आपको क्या लगता है कि DEEPIKA नॉर्मल एक्टिंग नहीं कर सकती है? आप अब DEEPIKA को जज करो कि आपको पता नहीं है वो कैसी एक्ट्रेस है। ये एक इन लोगों का फंडा है, ये मूवी में रिलीज़ होने के बाद भी यही चीज़ करने वाले हैं, आपको ये होने नहीं देना है। ऐसे जो फेक यूट्यूबर्स हैं ना, जो बेवजह का क्रिटिसाइज़ करेंगे, ये चाहते हैं कि LADY SINGHAM ना बने, ये चाहते हैं कि SINGHAM के बाद जब कॉप यूनिवर्स की कोई film बने तो DEEPIKA का कैमियो भी ना हो उसमें, क्योंकि ये डरे हैं, क्योंकि उसका एक फैक्टर है भाई, लेडी, लेडी फैक्टर है उसका, लेडी लक बोलो जो भी बोलो, लेकिन उसका एक एंगल होता ही है कि सपोर्ट मिलता है उसको। और अगर वो गलती से कॉप यूनिवर्स में सेट हो जाती है, और जैसा कि न्यूज़ आई है कि स्पाई यूनिवर्स में अब वो है नहीं, क्योंकि इन लोगों ने आलिया शर्वरी को जिस तरीके से अभी स्पेशल film दे के समहाउ DEEPIKA वगैरह वाला एंगल ही इन लोगों ने ये कर दिया है, मतलब जो इम्पोर्टेंस है वही कम हो गया ना, कैटरीना का हो DEEPIKA का हो, टाइगर में कैटरीना थी, अब वो भी सूर्यवंशी में आई है और अब DEEPIKA भी यहाँ पे आई है, समझो बात को। तो ये सब उस वजह से है, कोई इसको क्रिटिसाइज़, देखो ये अगर उसकी film होती, वही बंदा जिसके बारे में हमने वीडियो बनाया, जाके देख लेना वो तीसरे चैनल पे रोस्ट वाला वीडियो, उसके film में तो कभी उसको क्रिटिसाइज़ नहीं करते ये लोग, कभी करते हैं क्या? पठान में कौन सी मास्टरपीस एक्टिंग करी थी भाई DEEPIKA ने कि उसको उस टाइम पे क्रिटिसाइज़ नहीं किया गया था? ये तो दिख रहा है ना कि जानबूझ के किया जा रहा है। मैंने रीज़न बताया, वीडियो को शेयर कर दो, बाकी आप लोगों को है, लोगों पर है, और अजय के फैंस टूट पड़ेंगे film पे, वो टेंशन नहीं है। बस ये लोग चाहते कि LADY SINGHAM ना बने, ताकि कॉप यूनिवर्स का एक समहाउ मानो ना मानो एक और ज़्यादा थोड़ा सा हाइप बढ़ जाएगा कि LADY SINGHAM आई है। SINGHAM एक कैरेक्टर है, सूर्यवंशी भी एक कैरेक्टर है जो सक्सेसफुल है दोनों, इवन सिम्बा भी सक्सेसफुल हो गई थी, अब आने वाली LADY SINGHAM।
जो और रोहित शेट्टी ने ऊपर से कमिटमेंट करी थी कि सिंघम के बाद मुझे स्पेशल LADY SINGHAM पे भी FILM बनानी है। ये रोहित के अगेंस्ट, अजय के अगेंस्ट वाला ये एक एंगल है। इनकी DEEPIKA से दुश्मनी कभी नहीं है। ये DEEPIKA को क्रिटिसाइज भी कॉप यूनिवर्स की वजह से कर रहे हैं, वरना नहीं करेंगे। वीडियो को शेयर करो और इनको जवाब दो भाई, कलेक्शन करवा के जवाब दो।